नहीं डाला है जैविक खेती के संदर्भ में, पर मैं आज मेरी इच्छा हुई कि मैं जैविक खेती के ऊपर और ख़ासकर Waste डीकंपोजर का जैविक खेती में क्या योगदान, क्या महत्व है, वो बताऊँ। Waste डीकंपोजर जो कि राष्ट्रीय जैविक संस्थान गाज़ियाबाद के द्वारा, ये एक कृषि मंत्रालय के अंतर्गत आने वाली संस्था है तो इनके द्वारा तैयार किया गया है। और 2015 से तो इसका मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ और लाखों करोड़ों किसान अपने देश में एवं लगभग 100 अन्य देशों में भी इसका इस्तेमाल, इसका प्रयोग कर रहे हैं। और मैक्सिमम लोग इसको इसका प्रयोग करके उन्होंने इससे लाभ प्राप्त किया है और मैं भी उनमें से एक हूँ। मैं समझता हूँ कि हिंदुस्तान के कई क्षेत्रों में, जैसे गुजरात में कपास पे जो मक्खियों का संक्रमण था, उसको Waste डीकंपोजर ने दूर किया। राजस्थान में कई किसानों ने वीडियो भेजा था कि जीरे की फ़सल में जो जड़ गलन की समस्या थी, वो दूर हुआ। पंजाब में, हरियाणा में बहुत सारे किसानों ने पराली जो जलाते थे, वो जलाना छोड़कर इसको पराली को अपने खेत में ही डिकम्पोज कर दिया, जिससे उनका, उनके खेत में कार्बन ह्यूमस की मात्रा बढ़ी और खेत अच्छा हुआ फ़सल के लिए। धीरे धीरे भारत में ये किसानों के बीच लोकप्रिय हो रहा है। इसका कारण ये है कि ये अत्यंत ही सस्ता माध्यम है। दरअसल इस, यही ज़ीरो बजट खेती है और बाकी जो अन्य कहते हैं वो तो उसमें कहते हैं कि भाई पहले एक गाय खरीदो एवं अन्य बातें कहते हैं, परंतु लागत की दृष्टि से देखा जाए तो एक बीस रुपये की शीशी और आपको गुड़ लेना है तो इन दो सामानों से ही आ, आपका खेत पचास साठ सत्तर साल पहले जो था उस अवधि में साल भर के मेहनत में आप ले आ सकते हैं, साल डेढ़ साल के मेहनत में। और ऐसा हुआ है, ऐसा मैंने भी किया है, ऐसा हज़ारों किसानों ने किया है, लाखों किसान कर रहे हैं और वो काफ़ी खुश हैं। मैं आपको बताता हूँ कि जैविक ये जो Waste डीकंपोजर है, जैविक खेती में इसका क्या योगदान है। सर्वप्रथम ये आपके खेत की मिट्टी को देखो, हमने जो आ, यूरिया और डीएपी एमएपी का इस्तेमाल करके अपनी खेत की मिट्टी को चट्टान की तरह बना दिया है। और अब क्या होता है कि हमारा एक ट्रेडिशनल एक ऐसा हो गया है कि जी चावल उगा लिया, उसके बाद फिर गेहूँ उगा लिया, बस यही करते हैं। उसमें हम क्या करते हैं कि चावल काट हाँ, धान काटा और धान काटा तो फिर मिट्टी जो है वो इतनी चट्टान की माफिक हो गई है कि अब आपको दोबारा जुताई करनी है तो पहले आप पलावा करो, यानी पानी पटाओ। पानी पटा के उस खेत को थोड़ा ढीला करो, फिर ट्रैक्टर चलेगा। ट्रैक्टर का फल भी पानी पटाने के बावजूद बहुत नीचे नहीं जाता है। तो इससे क्या होता है, इससे जब आप गेहूँ अगली फसल लगाते हैं या कोई भी फसल लगाते हैं तो उसकी जड़ें जो है ना बंध जाती है। जड़ों को जो है ऑक्सीजन और पानी वगैरह उतन उस हद तक नहीं मिलता जिससे कि उसमें बढ़वार बड़ी तेज़ी से हो, उसका फलन अच्छा हो, उत्पादकता बढ़े, ये नहीं हो पाता है। Waste डीकंपोजर के प्रयोग से मिट्टी अगर आप सिलसिलेवार तरीके से एक साल मेहनत कर लें अच्छे से, तो आपकी मिट्टी ना केवल भुरभुरी हो जाएगी बल्कि आप के खेत में के केचुओं की भरमार हो जाएगी, जो न्यूट्रिएंट्स अपने आप पैदा करते हैं। केचुए हमारे किसान के लिए प्रकृति का मित्र है, प्रकृति द्वारा प्रदत्त एक मित्र है जो अनेकों प्रकार से लाभकारी है। तो ये अपने आप आते हैं। अब देखिए, मैं अपने ये जो खेत है, मैं पिछले एक साल से इस पे काम कर रहा हूँ। मैं आपको इस ये खेत दिखाता हूँ कि कैसे ये खेत की मिट्टी बनी है। देखिए आप, आप देखिए ये खेत और इस, इसको, इसकी मिट्टी को देखिए। आप देखिए इसमें केचुओं द्वारा छोड़ा गया, आ, केचुए जो आ, वे अपना मिट्टी में घूमते हैं और जो विस्टा वगैरह करते हैं, जो उनके पसीने मलमूत्र हैं, उसका ये देखिए, ये एक साल की मेहनत का परिणाम है। आप देखिए मिट्टी कितनी अच्छा, आप देखिए इस मिट्टी को, अपने खेत की मिट्टी को लीजिए आप, ठीक है, और इस मिट्टी को लीजिए आप, ऐसे खेत की मिट्टी को, और देखिए ये केचुआ, आप देख रहे हैं ये केचुआ, देखिए इस केचुए को, ये केचुआ वरदान है क्योंकि ये मिट्टी में घूम घूम के मिट्टी को पोला करता रहता है, जिससे फल की, अब ये मूली है, मूली अगर ठोस मिट्टी में लगा दें तो हमको इतनी पानी देने, इतना पानी देना पड़ेगा कि आप समझिए कि हम इसको आ, पानी दे दे के इसको मिट्टी को ढीला करेंगे तब ये थोड़ा बैठेगा। यहाँ ऐसी हालत नहीं है। यहाँ आप देखिए, इसको भुरभुरी मिट्टी मिलेगी और ये क्या होगा कि अच्छे से फैलेगा, अच्छे से बढ़ेगा और इसका उत्पादन बढ़िया होगा। ये मिट्टी भी जो है वो मनुष्य की तरह है। जैसे हमें स्वच्छ हवा रहने को अच्छा घर चाहिए, थोड़ा ऐसा नहीं कि हमें अंधेरे में कोई ढकेल दे एकदम टूटे फूटे जगह में। पौधे भी उसी प्रकार हैं। पौधों को अच्छे फलन के लिए आपको अच्छी मिट्टी देनी होगी, हैं, और उनको जमने का, उनके जड़ फैलाने का, उनके आ, उनको उनके बढ़वार फैलाने का आपको देना होगा, आपको वो सुविधा देनी होगी, तभी आप अच्छा फल ले सकते हैं। तो Waste डीकंपोजर क्या करता है? Waste डीकंपोजर जब हम इसमें डालते हैं तो आपके थोड़ा सा साइंटिफिक हो जाता है कि जब आप अपने मिट्टी में यूरिया वगैरह डालते हैं तो अनडिज़ॉल्व वो होते हैं आपकी मिट्टी में फास्फोरस भी है, कैल्शियम भी है, सोलह सत्रह प्रकार के मुख्य पोषक तत्व हैं। वो क्या है, एक दूसरे से केमिकल बॉन्डिंग टाइप का हो जाता है उनका, आप समझिए एक दूसरे से इस तरह से करते हैं, वो रिएक्ट करते हैं। अब वो धीरे धीरे आपस में बंधते जाते हैं, जैसे जितना ज़्यादा वो बंधते हैं मिट्टी उतनी ही चट्टानी होती जाती है। तो इससे क्या है, आप देखते हैं कि मिट्टी सख्त हो गई है। अगर आप सूखी मिट्टी में, जिसमें आप डीएपी यूरिया कई सालों से डाल रहे हैं, तो उस मिट्टी में आप जो है अगर फावड़े से करेंगे तो फावड़ा ऐसे पड़ेगा जैसे चट्टान पे पड़ रहा हो फावड़ा। तो हाँ, मिट्टी जो है वो पौधों के पोषण हेतु अच्छी नहीं रह जाती है। नतीजा क्या होता है, आपका बढ़वार भी कम होता है और आपको आपकी मेहनत ज़्यादा, आपके खर्चे ज़्यादा। नतीजे में किसान हमेशा घाटे के वित्त व्यवस्था में रहता है। जितना उसकी लागत बढ़ती जाती, लागत आपकी हर साल बढ़ती जाएगी। अगर आप केमिकल खेती करेंगे तो आपकी लागत ये निश्चित है कि हर साल बढ़ती जाएगी और आप जो है आप परेशान हो जाएंगे। जैविक खेती क्या है कि जब आप शुरू करेंगे तो आपको डेढ़ दो साल मेहनत ज़रूर करना होगा, लग के करना होगा जैविक खेती में, क्योंकि आपने चीज़ को जो ख़राब कर दिया है ना, घर आपका खंडहर हो जाए तो आपको बड़ी मेहनत से दोबारा घर बनाना पड़ता है। तो ये जैव रासायनिक से जैविक करने की प्रक्रिया भी वही है। साल डेढ़ साल आपको बहुत अच्छे से इसमें मेहनत करना होगा, तभी आपका।